हेलो एवरीबॉडी, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel quality coaching online classes में। बच्चों, मैं exercise 1.3 सॉल्व कराने जा रहा हूं और इस एक्सरसाइज में बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन है और अक्सर इस क्वेश्चन में बच्चे समझ नहीं पाते हैं कि हो क्या रहा है। तो जैसे प्रूफ क्या करना है बच्चों, रूट टू को इरेशनल प्रूफ करना है, रूट थ्री को इरेशनल प्रूफ करना है, ऐसे ही क्वेश्चन इसमें है। तो बच्चों इसमें आप लोग को कंफ्यूजन होता है कि ये हो कैसे रहा है। तो सिंपली यहाँ पे मैथमेटिकल स्टोरी क्या चल रहा है बच्चों इस क्वेश्चन में कि रूट फाइव को कैसे इरेशनल प्रूफ किया जाए। तो हो क्या रहा है कि पहले हम इनको गलत एज्यूम कर रहे हैं, ठीक है ना। गलत एज्यूम मतलब कि गलत मान लेते हैं कि वो रूट, रूट फाइव जो है वह इरेशनल नहीं रैशनल है, ठीक है। और फाइनली हम लोग क्या प्रूफ करते हैं कि जो हमने माना था वो क्या है, गलत माना था। तो इस स्टोरी को समझना है तो वीडियो को पूरा अंत तक वॉच करिएगा, निश्चित क्लियर हो जाएगा, सारे कंफ्यूजन क्लियर हो जाएंगे। वॉच टिल एंड, क्योंकि मैं दो क्वेश्चन करवाने वाला हूं इसमें। देखो मैं पहला क्वेश्चन ले रहा हूं बच्चों रूट टू को, है ना। रूट टू को प्रूफ करना है इरेशनल नंबर, तब मैं question number 1 सॉल्व कराऊंगा। तो रूट टू को अगर इरेशनल प्रूफ करना है बच्चों तो क्या मान लेना है, let assume that contrary, contrary क्यों बोल रहा है बच्चों, let assume that contrary root two is rational number, root two is rational number. ये कॉन्ट्ररी वर्ड का यूज क्यों कर रहा है बच्चों, क्योंकि सिंपली कॉन्ट्ररी मतलब होता है अपोजिट। आप उल्टा मान रहे हो, आपको पता है रूट टू इरेशनल होता है, लेकिन आप अपोजिट मान रहे हो, उसका ठीक उल्टा बात मान रहे हो, इसलिए कॉन्ट्ररी वर्ड का यहाँ यूज करते हैं हम लोग। Contrary root two is a rational number, पता है अपोजिट है, है ना, गलत मान रहा हूं मैं, ठीक है। आगे क्या करना है बच्चों, अगर रूट टू को आपने रैशनल नंबर एज्यूम कर लिया है, then root two is written as, written as a by B form, a by B form, a by B के फॉर्म में हम लिख सकते हैं ना, लिख सकते हैं ना, रैशनल नंबर है तो। वेयर, वेयर जहां पे क्या है, a and B, a and B are integer, are integer have, integer have common factor 1, common factor 1, मतलब कि कॉमन फैक्टर 1 केवल है ना, कॉमन फैक्टर 1, और कह सकते हैं दे आर को प्राइम, और दे आर को प्राइम, और दे आर को प्राइम। क्या नंबर है बच्चों, दे आर को प्राइम। को प्राइम समझते हो ना, उन दोनों नंबरों का एचसीएफ क्या होगा, 1। फिर से मैं समझा दूं अच्छे से, क्या कि मैंने एज्यूम किया contrary root two is a rational number. अगर मैंने रूट टू को रैशनल नंबर लिखा है, माना है, तो मैं रूट टू को लिख सकता हूं ए बाई बी के फॉर्म में, सही बोला ना।
From where a and b are integer. A and b क्या है बच्चों, इंटीजर है। Have a common factor 1। यहाँ पे एक बात और एज्यूम कर रहे हैं कि इन दोनों का कॉमन फैक्टर सिर्फ 1 है, है ना, सिर्फ 1 है। और दे आर को प्राइम। अगर किसी का भी कॉमन फैक्टर 1 हो तो उस पेयर ऑफ नंबर को हम लोग को प्राइम बोलते हैं। आप लोग पढ़ चुके हो क्लास 8th में, 9th में। ठीक है बच्चों, इतना काम कर लिया। थोड़ा क्वेश्चन लंबा है इसलिए मैं इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लेता हूं। ठीक, अब मैंने क्या माना बच्चों कि a root two is equals to क्या है बच्चों, ए अपॉन बी है, और ए और बी का कॉमन फैक्टर सिर्फ 1 है। अब हमें क्या करना है बच्चों, स्क्वायरिंग करना है। क्या करना है, squaring both the side, squaring both the side. जब स्क्वायरिंग करेंगे हम बोथ द साइड तो क्या हो जाएगा बच्चों, 2 is equals to A square upon B square. कोई दिक्कत बच्चों, रूट टू का स्क्वायर 2 होता है, ए का बी का स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर आएगा, कोई दिक्कत? ओके, अब ध्यान दो, अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से मैं लिख सकता हूं two B square is equals to A square, लिख लिया ना, कोई दिक्कत? अच्छा, अब यहां पे ध्यान दो, ये two B square is equal to A square है, तो मैं कह सकता हूं कि नहीं कि 2 is the factor of A square, है ना। क्या लिख सकते हैं, two divides, two divides A square. अब पूछोगे कैसे, तो ध्यान दो, अगर two B square is equal to A square है तो इसको हम ए इंटू ए लिख सकते हैं ना, ए इंटू ए लिख सकते हैं। तो इसका मतलब क्या है बच्चों कि अगर ये टू है, टू बी स्क्वायर बराबर है, इट्स मीन्स क्या है कि यह इसको डिवाइड कर सकता है, ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा था तो ए को भी डिवाइड कर सकता है। क्लियर है, क्योंकि मल्टीपल में ही तो होगा, इसके मल्टीपल में ही ना होगा। मान लो बी स्क्वायर कुछ भी हो, कुछ भी हो तो यह किसके बराबर, मान लो पाँच दूनी दस आ रहा है, दस आ रहा है, या मान लो दस तो यहाँ नहीं हम लिख सकते हैं। अगर मान लीजिए कुछ भी नंबर आएगा तो क्या होगा, हमेशा मल्टीपल में ही तो होगा 2 के। समझ रहे हो बात को ना? क्या फिर से क्लियर कर दूं मैं तुम्हें कि यह यहाँ लिखा है this is equals to this, it's means ये जो नंबर है वह 2 के मल्टीपल में, 2 के मल्टीपल में, तो निश्चित रूप से ये नंबर क्या होगा, 2 से डिविजिबल होगा, है कि नहीं। और मैं एक लाइन और लिस्ट में ऐड कर सकता हूं, 2 ऑल्सो डिवाइड्स ए। क्लियर है ना बात, एकदम क्लियर हो रहा है कि नहीं, कि कोई भी यहाँ नंबर होगा बच्चों तो ये जो नंबर है ये 2 के मल्टीपल्स में है, तो 2 के मल्टीपल्स में होगा तो इसका मतलब क्या है कि ये नंबर 2 से डिविजिबल होगा। इट्स ओके। अब यहाँ मैंने लिख दिया 2 डिवाइड्स ए, 2 जो है वो ए को डिवाइड कर रहा है। यहां पर बच्चों इस इक्वेशन का आगे चल के काम आने वाला है, इसलिए इसको लिख लेना इक्वेशन 1। क्या हो गया ये इक्वेशन 1। अब चलते हैं नेक्स्ट में कि 2 डिवाइड्स ए, अगर 2 डिवाइड्स कर रहा है ए को तो हम कह सकते हैं क्या, here a is equals to two C, where c is any integer, where c is, c is any integer.
अब यहाँ पे तुम्हें समझ में आ रहा होगा sir a is equals to two c क्यों लिखे, ठीक है। तो ध्यान दो, टू डिवाइड्स ए, लेकिन ए को कितने बार में डिवाइड कर रहा है ये नहीं पता है ना, मतलब टू वन जा टू, टू टू जा थ्री, टू फोर जा फाइव, कितने, कितने टाइम्स में डिवाइड कर रहा है, उसका मल्टीपल क्या है। तो हमने क्या मान लिया कि वो सी होगा, क्या होगा वो सी होगा। मैंने एज्यूम क्या कर लिया कि मल्टीपल क्या होगा, सी होगा। When, uh, where, where c is any integer, ठीक है ना, जहां पे सी क्या है बच्चों, कोई भी इंटीजर है। अब ध्यान दो, जो मैंने ये इक्वेशन बनाया था ना, इसीलिए बनाया था, एक स्टेप यहाँ करना था क्या, put the value of a in equation one. Equation one में इसकी वैल्यू पुट करनी है। तो इसकी वैल्यू जब हम इक्वेशन वन में पुट करेंगे बच्चों, तो इक्वेशन वन क्या है, two b square is equals to a square है, यही है ना इक्वेशन। और पुट करते हैं ए इज इक्वल टू क्या है, टू सी, तो मैंने यहाँ क्या रख दिया, टू सी रख दिया, कोई दिक्कत। अब जब इसको मैं लिखा तो क्या आया बच्चों, two b square is equal to four c square आ गया। ये टू बच्चों यहां से उठ के इधर आ सकता है, आ सकता है ना, तो मैं लिख सकता हूं इसको क्या कि b square is equals to two c square. ये दो नीचे आया तो दो से मैंने काट दिया, दो दो नीचे चार, टू सी स्क्वायर हो गया, हो गया, कोई दिक्कत यहाँ पे। अब ध्यान दो कि b square is equal to two c square हो गया, इसका मतलब क्या है कि बी भी जो है वह क्या होगा, टू से डिविजिबल होगा। बी भी जो है वो क्या होगा, टू से डिविजिबल होगा। जो सेम कॉन्सेप्ट समझाया था ना, वही चीज। क्यों? क्योंकि ये जो बी स्क्वायर है वो टू के मल्टीपल में है, टू के मल्टीपल में है, है ना, टू के मल्टीपल में, इसका मतलब बी स्क्वायर क्या होगा, टू से डिविजिबल होगा। तो हम लोग यहाँ एक स्टेटमेंट क्या लिखेंगे बच्चों कि two is two divides, two is नहीं लिखा, टू डिवाइड्स लिख दो, है ना, two divides what, two divides b square, therefore two also divides b, है ना, therefore two also divides b, दो जो है वो बी को भी डिवाइड करेगा। अब आता है यहाँ पे एक स्टेटमेंट, क्या आता है बच्चों कि अगर, अब यहीं पर ध्यान देना, सीखने वाली बात यहीं पे है बच्चों, क्या कि मैंने बोला कि टू डिवाइड्स बी, तो टू का जो है कॉमन फैक्टर क्या आ गया, यहां पे लिख लो, टू का क्या है बच्चों, कॉमन फैक्टर जो है टू ए का भी है और बी का भी है, है ना, two is the common factor of A and B, okay. यहां बोलेंगे two is also common factor of A and B. अब जो टू है वो कॉमन फैक्टर है ए एंड बी का। अब आता है बात अपोजिट की। अभी आपने क्या माना था कि A and B, where A and B are integers, have a common factor one और they are a co prime. तो को प्राइम जब माना था उसको तो कैसे ये आ गया टू, कैसे आ गया टू? तो ये टू इसीलिए आया है बच्चों क्योंकि आपने वहां पे गलत एज्यूम किया था कि वह क्या है, इरेशनल, आपने रैशनल मान लिया था, इसीलिए को प्राइम की जगह क्या आ गया, उसके अदर फैक्टर्स भी निकल गए। तो यहीं पर एक स्टेटमेंट लिखना है बच्चों, यही मैं उस समय स्टोरी आपको बता रहा था क्या, कि एक स्टेटमेंट यहाँ पे लिखिएगा क्या, बहुत छोटा हो गया है बोर्ड इसलिए जरा ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे लिखिएगा द कॉन्ट्राडिक्शन, द कॉन्ट्रा दिख रहा है, ये कॉन्ट्राडिक्शन वर्ड है बेटा, कॉन्ट्राडिक्शन अराइजेज, अराइजेज, ठीक है, by incorrect, incorrect the contradiction, contradiction, the contradiction arises by incorrect, simple सा है, by incorrect assuming that root 2 is, root 2 is rational number. आपने यूज एज्यूम किया था, यहाँ रैशनल नंबर लिखिएगा, root 2 is rational number, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया, by contra, by contradiction arises by incorrect assuming that root two is a rational number. ये जो अपोजिट बात आया है कि आपने माना था वन और आ गया है टू भी कॉमन फैक्टर, ये सिर्फ और सिर्फ इस रीजन से आया है बच्चों क्योंकि जो है आपने गलत एज्यूम किया था, इसलिए इसका भी एजम्पशन क्या है, गलत आया है। तो रियलिटी क्या है, एक लाइन और लिखना है बच्चों, सो that, मैं रेड मार्कर से लिख देता हूं, so that, so that root two is irrational number, irrational number. अगर बच्चों अभी भी क्लियर नहीं हुआ है तो वेट करो, question number five, question number one जिसमें रूट फाइव को मैं इरेशनल प्रूफ करूंगा और आपको आराम से क्लियर हो जाएगा। और यहाँ थोड़ा स्पेस कम है इसलिए इसको और स्पेस लेके फुल बोर्ड पे सॉल्व करता हूँ, अच्छे से समझ में आएगा। अगर समझ में आ गया तो लाइक कर दो, नहीं समझ में आया तो आगे तक देखना video. Question number one, root five को इरेशनल प्रूफ करना है बच्चों, और देखो इसको देख के एकदम क्लियर हो जाएगा, कंफर्म। आ जाओ बच्चों सॉल्व करते हैं। क्या कहा था मैंने कि let assume, let assume contrary, है ना, कॉन्ट्ररी का मतलब क्या बताया था मैंने, let assume contrary Root five is rational number. क्या बोला था मैंने? Rational number. कॉन्ट्रेरी का मतलब बताया था बच्चों कि मान लो, मान लो कि रूट फाइव क्या है, इरैशनल के जगह रैशनल है, और कॉन्ट्रेरी मतलब उल्टा, अपोजिट मान रहे हो, ठीक है। आओ अब सॉल्व करते हैं कि अगर ये रैशनल नंबर है बच्चों तो root five is written in the form of, in the form of, in the form of a by b, where, where a and b is any integer. केवल स्टेटमेंट है बच्चों, केवल स्टेटमेंट लिखना है, इंटीजर। अब बहुत नॉर्मल है, ये आपको याद है, है ना, कि जैसे रैशनल नंबर मानते थे ना, A and B are integers, ठीक है, वही लिखा हूं मैं, A and B is a any integers and they have co prime, they have co prime numbers, they have co prime. Co prime numbers क्यों लिख रहा हूं बच्चों? क्योंकि को प्राइम का नंबर क्या होता है, मतलब कि they have one as a H C F, है ना, और कह सकते हैं कि ए और बी का वन के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। इसका शॉर्ट फॉर्म क्या हो गया, they are a co prime numbers. Okay, अब आपने जो एज्यूम किया है वहां से गेम स्टार्ट है ना। क्या एज्यूम किया था, root five is equals to बच्चों आपने एज्यूम किया था ए अपॉन बी। अब करना क्या है, squaring both the side, squaring both the side, both the side जब स्क्वायरिंग आपने किया बच्चों तो क्या हो गया, रूट फाइव का स्क्वायर हो गया और ए अपॉन बी का स्क्वायर हो गया। इसको आप लिख सकते हो बच्चों क्या, root five is equals to five आ गया यहाँ पे, यहाँ हो गया ए स्क्वायर और बी स्क्वायर। ये ओके है, कोई कंफ्यूजन? अब आगे आप क्या कर सकते हो, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन हो गया five b square is equals to A square. इसको स्टेटमेंट वन मान लेना है क्योंकि इसका आगे यूज होने वाला है, ठीक है। इतना क्लियर हो गया बच्चों। अब ध्यान देना, अब यहां पर अगर five b square is equal to A square है, इसका मतलब क्या है कि लिख सकते हो फाइव डिवाइड्स, क्या लिख सकते हो बच्चों, फाइव डिवाइड्स ए स्क्वायर। अब आपको कंफ्यूजन हो रहा हो तो फिर बता दें कि ये जो A square is equal to क्या है, फाइव इंटू बी स्क्वायर है ना, तो फाइव इंटू बी स्क्वायर का मतलब क्या है कि जो ए स्क्वायर है वो फाइव के मल्टीपल में है, फाइव के मल्टीपल में तो डिविजिबल होगा ही फाइव से, ओके है। अच्छा, अब अगर ये लिख सकते हैं, इसका मतलब हम ये भी बोल सकते हैं five divides A also, है ना। फाइव जो है ए को भी डिवाइड कर सकता है, क्यों, ये ए इंटू ए बराबर है, तो भाई फाइव का अगर ए को काटेगा, ए स्क्वायर को काटेगा तो ए को भी डिवाइड करेगा, इट्स ओके। अब आते हैं बच्चों क्या कि अगर ये फाइव डिवाइड्स ए है, इसका मतलब क्या है कि ए को हम लिख सकते हैं क्या फाइव सी के बराबर। क्यों फाइव सी के बराबर लिख रहा हूं बच्चों, क्योंकि ये फाइव के मल्टीपल्स में है ना, अगर ए जो है फाइव को डिवाइड कर रहा है तो कितने बार में डिवाइड कर रहा है, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, कितने बार में डिवाइड कर रहा है। वही यहाँ पे सी है, जो one times two times three times table पढ़ रहा हूँ ना, वही सी है, ठीक है ना। अब मैं यहाँ कह सकता हूँ क्या बच्चों कि here here c is any integer, c is any integer, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं क्योंकि स्पेस कम है, ठीक है। Here c is any integer, ठीक है, सी कोई इंटीजर है, ठीक है। अब क्या हो सकता है बच्चों कि put the value, put the value of a in equation first. Equation first इसीलिए दिया था बच्चों, इक्वेशन फर्स्ट में आपको वैल्यू पुट करना है। तो ध्यान दो, इक्वेशन फर्स्ट क्या था, five b square is equals to a square था, था ना। मैंने ए को यहां मिटा दिया और एक जगह क्या पुट कर दिया, फाइव सी का स्क्वायर पुट कर दिया। कोई दिक्कत, कोई कंफ्यूजन? अब आओ स्क्वायर कर लेते हैं फटाफट, तो क्या हो जाएगा, five b square is equals to twenty five c square, therefore b square is equals to पांच नीचे आ जाएगा तो काटेगा तो क्या हो जाएगा, फाइव नीचे अगर डिविजिबल हो जाएगा तो twenty five c square is equal to, यहाँ फाइव लिख दिया तो ये क्या कर सकता हूँ मैं इसको, फाइव सी स्क्वायर, यानी it's means b square is equal to five c square, ये लिख सकते हैं ना बच्चों। अब यहाँ पे एक बात, जब ये b square equal to five c square आ गया, इट्स मीन्स कि बी जो है, बी स्क्वायर बच्चों कौन, बी स्क्वायर है ना, ये वाला बी स्क्वायर, तो यहाँ क्या लिख देंगे, फाइव डिवाइड, सेम लाइन, ठीक है ना, सेम लाइन लिख देता हूँ फटाफट, डिवाइड्स बी स्क्वायर, ठीक है ना, और फाइव डिवाइड्स बी, यानी फाइव जो है वो डिवाइड कर रहा है बी को, फाइव डिवाइड कर रहा है बी स्क्वायर को, ये ओके है बच्चों। अब हम यहाँ पे कह सकते हैं कि यहाँ तो फाइव ए को भी डिवाइड कर रहा है, फाइव डिवाइड कर रहा है बी को भी, इसका मतलब क्या हो गया, five is another, is another, another common factor of A and B. अब क्या हुआ बच्चों कि तुमने एज्यूम किया था कि ए बी का कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, बट यहां तो एक और कॉमन फैक्टर निकल गया five, five is another common factor of A and B. ऐसा क्यों हुआ कि आपने एज्यूम किया था को प्राइम और यहाँ पे एक और अदर फैक्टर निकल गया वन के अलावा? इसका मतलब है कि यह इसीलिए हुआ है क्योंकि आपने गलत चीज एज्यूम किया था स्टार्टिंग में, कॉन्ट्ररी अपोजिट एज्यूम किया था, इसलिए आप यहां भी गलत सिद्ध हो गए। बस इसी बात को लिखना था। क्या लिखना था आपको बच्चों? आपको लिखना था the contradiction, The contradiction arises arises due to, पूरा लाइन ले रहा हूं, ठीक है ना, due to incorrect assumption assumption that root five is rational. आपने यही तो गलत एज्यूम किया था ना बच्चों, क्या कि रूट फाइव जो है वो क्या है, रैशनल है। बस अब प्रूफ हो चुका है, आपने गलत एज्यूम किया इसलिए यहां भी गलत चीज आया। इसका मतलब क्या है, root five is irrational number. ये क्या है आपका, इरेशनल नंबर है। बच्चों अगर आप समझ में आ गया हो तो जल्दी से कमेंट कर दो और लाइक बटन प्रेस कर दो, और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा, नेक्स्ट प्रूफ अपलोड करूंगा तो आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। Thanks for watching my video.